लग लग बिस्मिल्ला वे थुआ आये दिल दे वेरे जावा सदके ना फुल पतिया तो जिन्ना कदम चुमेने तेरे चल भुलया चल ओते चलिये जित सारे हने ना कोई साटी सात पचाड़े ना कोई सानू मन्ने चल ओते चलिये हयो रबा नहीं लग दा दिल मेरा सजणा बाजो आहनेरा हम तसरकार के गर आए हैं मिलने के लिए दिल चली की तरह बेताब है किलने के लिए असे चली के साथ में आपकी मेजबान फात्मया वसीम आज में आपकी मुलाकाइत कराने जा रही हूं डॉली सिस्टर से जो के मजाकराद के सैट से खासी वायरल हुई है तो आई ये उन से जानते हैं कि मजाकराद के सेट से वाइरल होने के बाद उनका क्या हाल है, कैसे उनके दिन चल रहे हैं और इमरान अश्रफ से उनको कितनी अप्रिसेशन ने लिए है, जी सलमलेकू वालीकम असलाम क्या हाल है? अला का शुकर आप कैसी है? मैं अलхंदलिलल्ल्ल्ल्ह आपके सामने हमेशे की तइना शेड़ा प्यारी अचा आओ आप अबी आपने नम बतां हैं कि हम आपको डॉली सिस्टर्स के नम से जानते हैं अपलो के नम क्या है? तो आपलों के नाम क्हा है? This is Mahashah Sanna Doll II Nay Def Zahra माशालला नाम भी बहुत प्यारे है ठीक इने की ताहरा हुए माशालला गोबलू गोबलू शाप वह इतनी जान कैसे पर नहीं आई बस यार कुछ लोगों का होता है उजड़ों का होता है उच्छना वाले के मिटी है अपना पूप एम हमें तो हवापानी भी लग जाता आप लोगो ने परफॉर्म किया राइट उसके बाद मजागराच के सेट से अरेल होना एक वो ब्रेक मिल आपको है कैसा फील हो रहा है अजयाबल है इजयाब काफी एजयाबल है हपी और मतलब हर दगा पर फैन मुवमेंट और यह वो सारी चीज़े हो रही है अच्छा प्लुक करते हैं क्या अधर दें सिंगिंग अच्छा प्लास होस्ट और उसके अलावा घरेलो जमेदारियां भी हुद ही हम सारी पूरी करते हैं यह इसी तरह कि पोट्री का शौक है पढ़ने का शौक है अच्छे से अच्छा बस मुझे पेंटिंग का शौक है पेंटिंग बनाने का शौक है मल्डि युल्डिडहय गने का शौकिंग कोकिंग कोकिंग इनो को पोईट्री मुजिक प्रदक्शिन्स य कॉंजिक प्रड़ुसिं इसिशंड मुझे मुझेमयों थैसरहा थेरी मौहबबब्ध का यूं कैंब किसी बात का सर नहीं हो थाथ वाहत लिख शिवांग हैं तैजा यूझकालट। जो इसी के साथ गाला सुनादें, यहिए ही सुना देँ होना था प्यार हुवा मेरे हाँ होना था प्यार हुआ मेरे यार आए नजे छेहरे हर्सा होना थाप्या हुआ मेरे यार होना थाप्या है तेरे दिल के शेहर में गर मेरा हो गया मुझे खुशी हो रही है कि अब तक जितने लोगों ने इंटरव्यस क्या किसी ने हमारे उत्का है इस अमेजिग बहुत अशा का जह रही है है क्या कहने है अभी कुछ ही देर पहले बड़ा जिक्र था तुम्हारा कई बार धड़कनों ने तुम्हें प्यार से पुकारा मिटा इंतजार दिल का हुई खत्म बेकरारी बड़ी उम्र है तुम्हारी अभी दूंड ही रही थी तुम्हें ये नजर हमारी अभी दूंड ही रही तुम्हें ये नजर हमारी मुझे आप लोग एक बार बता हैं तो करने गाना एग्जाक्ली कौन सी एज से गाना स्टार्ट किया और कितना वक्त अब अबने रियास को देती थी बस्पन से आगाज हम दो नाद सूफियाना कलाम पढ़ते पढ़ते स्कूल लेवल से कॉम्पिटिशन्स जो होते हैं सरकारी लेवल के वो मुसलसल तीन साल फर्स पॉजिशन का अजाज हसल है मुझे हम तीनों मुस्तनत नाथ खान है फिर्स तो फॉल और अलमरा में परफॉर्म करना या सत्रा साल पहले हम लोगों ने पाकिस्तान टेल्वीजन से आगास किया दो साल बाद हम लोगों ने रेडियो जोई कर लिया फिर डेडियो पाकिस्तान पर बी काम करते रहे चलता रहा इस साल तो यह चोटी जो है नायाब जार इस ने रेडियो पाकिस्तान से म्यूजिक कंपटिशन में फर्स पॉजिशन हांसल की तो बस ऐसी सिल्सला चल रहे है सत्रा साल हो गे हैं बाकाइदा फील में काम करते हैं आपकी कौलिफिकेशन क्या या ताइपूचे इस थोड़ फिकर रहे पर इस पर रहेंगे ताग जस्ट ग्राशुएशन और या बेभी बास यार अमी के जाने के बाद फिर घर लूमामलाद पिर संपालने थे थे सारे मालिक ते खेड नहीं यार तो सिफ रिक्वेस्ट रोगों से के यार प्लीज लोगों की जिंदगीयां तंग ना करें जीने सिद्धी गाले अबाजी की तरफ से इजाज़त नहीं थी तब हम जाते नहीं थे अब अमी को तो बारा साल हो गें दुनिया से गए वे तो फिर दसाल बाद अब भू भी चले गए तो वैसे उजाने से पहले कह गए थे कि अब आपको इजाज़त क्योंके उन्होंने देख अब अब आपको जान देख जान देख जान देख जो गणना है तो क्या है अच्छा हो कि बंदा पहले इपरेंट्स के लिए मैं गुजारिश है कि मैं यह नहीं कह रही कि वच्छों को मतलब सही गाइड निकरते हैं वह अपनी तरफ से बिल्कुल ठीक कह रहे होते हैं लेक पेरेंट्स का मुझे बढ़ी खुशी होती है जब यह कोई कहता कि मेरे पेरेंट्स का बढ़ाधा है हमारे पेरेंट्स का भी है यह नहीं कि नहीं है लेकिन और लेकिन रिल्टेस वगएरा ही दूर्ब के लोग प्लीज अपने बच्छों से दोस्ती करें और फिर आप उनक कि जाइजा और यह ना जाइजा यह मुझे कुबूल है यह नहीं कुबूल है इतना प्यार इतनी महबबत आप बच्छों से रखें कि वह आपकी बाद चाना वहर सुरत माने वह आपको इंकार करी ना सके तो फिर वह जिसका कनम जितना दबाओ तो पर ना समझ होते हैं यार तो समझदार इंब बड़े हैं आप माबाप हैं तो पहले आप उनकी समझ लें फिर उनको अपनी समझा लें ऐसे ही ना समझ समझा के तो नेरा वालदा नतया मतलब है तो अपने ही लड़ी है तुसी तो बचे ने तो वह आपका इडियल को और गाने का शौख कबर कैसे लोग इवन हम लोग नाथ में जब आया थे आचे 17 साल पहले पी टीवी से आगास किया जब तो तब भी रेलेटिव की तरफ से यह आता था कि पामे नाथ पाड़ निया था टीवी तहीं ना दुनिया थे वेख रही है तो हमारा पर्दा बहुत ताइट वाला था ना दर्वा करेक्टर्स और सौ लोग कहने वाले होते हैं यार अची आवाज है आप गाहें आपको गाना भी जाए आवी नूर जी दा गाना मैडम जी दा गादित ता लोकाने पाड़ ले आजो जी तो कौन से गाना चला हम गाना सुना हो मेरा प्रोग्रम था पी टीवी का मेला उसमें मैडम का गाना गाया है हाडा माहिवे मैनू प्यारा लगना अब भी वो थोड़ा साब को मैं शेर करती हुआ उस पर बड़ी रिष्थेदारों की तरफ से नहीं पर वी थी हाडा माहिवे मैनू प्यारा लगना अब मेरे हर साविच वसना अब वी न जुदा नेवी न सजा हाडा माहिवे मैनू प्यारा लगना अब मेरे हर साविच वसना अब वी न जुदा नेवी न सजा हाडा चलने ठीक है जी मजागराद के सेट पर कौन सा गाना गा क्या अब वाइरल हो थे वो गाना अब हमें सुना दे और उसके बाद मैं आपसे पूचूंगी के इम्रान अश्रफ को क्या चीज सबसे जादा पसंदाई तो गाना होजए पहले गाना होजए ते फिर से वाल्दा जवाब होजए ठीक है माइक को होज़ा है लग बिसमिल्ला वे थूआए दिल दे मेरे जावा सद के ना फुल पतिया तू जिना कदम चुमेरे तेरे सुते लेख मेरे अज जाग पे सिरमत ते तेरा आरा बुलेशाने दसे आए सानू नच के यार मनोड़ा अच्छा अच्छा आपने कुई कॉम्पोजिशन लिखी हैं खुद या अपने कोई कलाम आपके अभी जो अन रिकॉर्ड आने वाले हैं लांच उने वाले ज़रा ओडियंस को बताएं के शुड वी स्टे ट्यून फर दाट अच्छा जी बिलकुल हम लोगों ने पहले भी काफी सारी चीज़ें जैसे जीवे बनरी हमारा एक गाना है माहरा खान जी के लिए तो वो सबके सामने हैं उसके बाद हम लोगों ने आप सूफी कलाम तयार की हैं तीन पीटीवी से ही हम लोगों ने ओनियर की हैं और उन में से एक जो डॉली सिस्टर ग्रूप का है वो आपके साथ शेयर करते हैं भी चल चल बुलेया चल चल बुलेया चल होते चलिये चल चल बुलेया चल होते चलिये जित सारे हन्ने ना कोई साथी जात पच्छाडे ना कोई सानुमने चल होते चलिये चल चल बुलेया चल होते चलिये मैं रिश्मा जी की बहुत बड़ी फैन हूँ और उनकी एक लाइन मेरे जहन में आ रही है मैं चाहरी हूँ मैं आपके साथ शेयर करूँ है यो रबा नहीं लगदा दिल मेरा सजड़ा बाज़ा आपके साथ शेयर करूँ अ यो रबा नहीं लगदा दिल मेरा सजड़ा बाज़ा जोगी बेठी जोगी बैठी दिल मेरे नूँ चैनना वे नसबी सपरी रूवे सपरा है यो रबा ने यो लगदा दिल मेरा सजड़ा आजो आया है ने रहा सब्सक्राइए Jennifer सब्सक्राइए सब्सक्राइए श western आपने दूसरी बात है कि जो बहाइंड दिस सीन चल रहा था वो तो कुछ बहुत ज्यादा खुबसुरत था इम्रान भाई तो ओ माइगाड हम लोग खुद उनकी जो खुशी देखके ना तो हैरान थे को इतना ज्यादा खुश है माशाला से उनने सबसे पहले है काम कमी प्र प्रोग्राम की रिकार्डिंग से पहले गरवा दी थी और चेक करते हैं किसके ने परफारूंग करना है तो इम्रान भाई ने उन्ते कहा दिया बहुत खुश थे और उसके बात पर गहते हैं आपके साथ मिलके बहुत अच्छा लगा यह सब से खुब सुब सुब सुछ थी लास्ट पर हम तीनों के साथ इम्रान भाई ने हाग किया ऐसे करके ग्रूप हग भी हुआ हमारा जैसे जगर ना पीड़ी किया था ग्रूप हग मॉर्निंग चगवा और पर उसके बाद सेल्पी हो ही हमारी और एक अच्छा एक्सपिरियंस रहा बहुत अचे इम्रान भाई लेकिन इम्रान भाई के लिए खास तोर पर दिल से दुआय निकलती है बहुत प्यारे बंदे हो बहुत अनको और तरखियां कामिया भी दे और कुछ रखे इसलामत रखे और एक चीज़ और उन्होंने अपने इंस्टा पे भी हमारी वीडियो अपलोड की मैं वह बहुत मे इसके बाद अब एक गाना इम्रान सर के लिए भी गादे और मुझी मेई तरसे मैं खुदाफस कहती हूं ओवर टू देम यह इनलों का जो दिल करते हैं अब यह गाना गाके उनको डेडिकेट करेंगे तो यह आपकी तरफ जाना भी हम तासर कार के गए आए मिलने के लिए चलिए इतना ही सही रस में दुनिया ही सही रस में दुनिया ही सही एक हर्की सी हसी लब पे सजा कर मिलिये एक हर्की सी हसी लब पे सजा कर मिलिये रस में दुनिया भी है मौका भी है दस्तूर भी है एद का दिन है गले हम को लगा कर मिलिये एद का दिन है गले